कि सभी किसान भाईयों को मेरे नमस्कार आज की वीडियो में न्यू होलेंड 65 दॉस ट्रेक्टर है इसके बारे में बात करेंगे और किर्पया जो चैनल पर पहली बार आई हैं वीडियो पहली बार देख रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें नोटिफकेशन ओन कर लें और फेजबुक पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कर लें तो आई ये आप ट्रेक्टर दिखाता हूँ आपको मैं तो ये ट्रेक्टर है आपके सामने फॉर बाई फॉर मोडल ट्रेक्टर है आगए वेट हैं कंपनी फिटेड देख सकते हैं आप और ये अगला टायर साइज आता है इसमें ग्यारा दो चोबिस का और पिछला टायर साइज आता है इसमें सोड़ा नो तीस का और 65 ओस पाउर में आता है ट्रेक्टर के रूटरी पंप के साथ देख सकते हैं आप रूटरी पंप आता है इस्ट्रेक्टर के अंदर नियू होलेंट 65 दस एक्सल के साथ आता है ट्रेक्टर दिखाऊंगा मैं आपको उपर से भी और अगर पिछे से बात करें और यह पिछे और पिछे वही 500 किलोगराम जो लिफ्ट कपैस्टी बढ़ा देता है वह वाला जैक भी है इसके अंदर दिया हुआ देख सकते हैं आपके सामने और पिछे से बात करें तो कुछ इस तरह की लूक है और 55.9 HP PTO पाउर है इसकी और 2,000 किलोगराम में लिफ्ट कपैस्टी है इसकी और यह प्लस जैक है 500 किलोगराम इससे बढ़ जाती है तो 25 किलोगराम लिफ्ट कपैस्टी है इसकी और यह कनोपी 7 लगी वे आपती है उसके और इस तरह से बात करें तो उपर चड़ने के लिए बड़िया फुट गार्ड दे रखे हैं पर चड़ने के लिए और कम साउंड के लिए सेलेंसर भी बड़िया जब जब सेलेंसर दे रखा है तीन सिलेंडर में इंजन आता है इसका और उपर से बात करें कुछ यह LEX SEATS की भी बढ़ी sudah特別 आती है बढ़ी है और यह इसका instrument cluster है यह देख सकते हैं आप और शठल गेर के साथ आता है यह और यह इस तरह रेस है और उपर से बैठ कर कुछ बात करें तो इस तरह की लूक आती है ट्रेक्टर की और यह देख सकते हैं आप लो हाई मीडियम में आता है ट्रेक्टर रहे हैं और चार गेर हैं इसमें मतलब लो हाई मीडियम में 12 फोरवर्ड और 12 चार रिवर्स होगे और फिर सटल गेर भी है इसके साथ इसमें और यह लूक आउपर से बैट कर और यह ब्रेक हैं और यह इंडिपेंडेंट क्लच है देख सकते हैं आप और शटल गेर में होता है जिस गेर में आप अग्गे चल रहे हैं उसी एकदम इसको पिछे करेंगे तो एकदम उसी स्पीड में पिछे चलेगा और उसी से अग्गे चलेगा तो यह देख सकते हैं आप यह थी न्यू होलेंड पैंसर दस के कंप्लीट जानकारी आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सस्क्राइब करें वीडियो को लाइक और शेयर करें मिलते हैं आगे फिर किसी और अच्छी सी व झाल